Hello friends, welcome to Manju knitting channel. Friends, ये देखिए आज आपके लिए कितना सुंदर, कितना प्यारा सा वुलन booty का डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए, ये इसका सोल है, ये देखिए, ये इसका साइड का पार्ट, ये स्ट्रेचेबल जैसा बनता है। ये देखिए फ्रेंड्स, स्ट्रेचेबल जैसा बनता है। इसको आप किसी भी साइज़ में बना सकते हैं, छोटे साइज़ में, बड़े साइज़ में, कैसे भी आप इसे बना सकते हैं। ये इसका फ्रंट का साइड है, ये देखिए, इसे बनाना बिल्कुल आसान है। इसको बनाने के लिए किसी भी कलर की ऊन ले लें, अपना मनपसंद कलर ले लें। और बाकी सामान जो हमें बनाते समय चाहिए, हमने स्टार्ट हमें इस सिलाई पे करना है। दस नंबर की सिलाई है, ये देखिए दस नंबर की ली है मैंने। मेरी ऊन थोड़ी मोटी है, आप अपनी ऊन के हिसाब से अगर बारीक होगी तो आप ग्यारह नंबर की सिलाई भी ले सकते हैं। मेरी ऊन थोड़ी मोटी है। और आगे का पार्ट हम जब फंदे ज़्यादा बन जाएंगे उसके लिए मैंने वायर वाली सिलाई भी ली है। अगर आपके पास ना हो तो आप जिससे गला बनाते हैं, वी गला, वो वाली चार सिलाई भी ले सकते हैं। ये मैंने दस नंबर की ली है। क्रोशिया हुक लिया है, मार्कर लिया सिलने के लिए, नीडल ली, काटने के लिए सीज़र ली। जैसे जैसे इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी आगे आगे तो इन चीज़ों को यूज़ करेंगे। अभी हम इन सिलाई पे शुरू करेंगे। इस सिलाई को भी, वायर वाली सिलाई को भी अभी हटा देते हैं, आगे इनकी ज़रूरत पड़ेगी तो आगे इन चीज़ों को लगाएंगे। अभी हमने यहाँ से, ये देखिए, सबसे पहले सोल हमने तैयार करना है। सोल के फंदे यहाँ से मैंने छः फंदे डाले हैं, छः फंदे आप भी डाल लें। यहाँ से फिर बढ़ाएंगे जितने जितने पाँव का साइज़ बनाना है, यहाँ पे छः फंदे डाल लें। और मेरे साथ साथ बनाएं, मैं पूरा बोल बोल के बताती जाऊंगी और मेरे साथ साथ बनाएंगे तो बिल्कुल आसानी से बनता जाएगा। फ्रेंड्स, मैं पूरी कोशिश करती हूँ, जब भी कोई डिज़ाइन कुछ भी बताती हूँ पूरा बोल बोल के रिपीट करती हूँ, ताकि आप जब भी उस चीज़ को बनाने लगे, बनाते समय आपको कोई परेशानी ना आए, आप बिल्कुल आसानी से उस चीज़ को बना लें। तो फ्रेंड्स, मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, नए हैं आप मेरे चैनल पर, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर किया करें। बेल आइकन फ्रेंड्स ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
यहाँ पे हमने छः फंदे डाले हैं। मैंने दोनों सिलाई को इकट्ठा करके फिर फंदे डाले हैं, क्योंकि ये फंदे हमें थोड़े लूज़ चाहिए। एक पे डालेंगे थोड़े टाइट हो जाएंगे। दोनों को मिला के मैंने छः फंदे डाले हैं। अभी एक सिलाई यहाँ से निकाल लेंगे और इन छः फंदों को हम सीधा सीधा बनाएंगे। ये देखिए पूरे फंदे सीधे सीधे बना लिए। उल्टी रो में पहला फंदा जो हमने निकालना है वो ऐसे निकालना है। ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे उल्टा बनाते हैं वैसे निकालना है। निकाल के फिर धागा आगे की तरफ कर लेंगे तो यहाँ पे हमारी बड़ी अच्छी जाली बन, चेन जैसी बनती जाएगी। फंदे उठाने में हमें परेशानी नहीं आएगी। बाकी फंदे हम पहले सीधे सीधे बना लेते हैं। जब भी हम कोई भी लाइनें स्टार्ट करने लगेंगे तब हमें उल्टे की तरह फंदा निकालना है, जैसे उल्टा फंदा बनाते हैं। बाकी तो सीधा सीधा ही बनाना है। ये देखिए पूरी एक साइड से उधर से भी इधर से भी सीधी सीधी बनाई, एक लाइन बन गई हमारे पास। अब क्या करेंगे, यहाँ से हम फंदे बढ़ाने शुरू करेंगे। पहला फंदा तो वैसे ही निकालना है जैसे मैंने बताया। फिर <clears throat> यहाँ पे इस फंदे को, ये फर्स्ट वाला फंदा इस लूप को यहाँ से उठाएंगे फंदे को, और ये देखिए एक फंदा बढ़ा लेंगे। बाकी फंदे हम पहले सीधे सीधे बनाते जाएंगे दूसरी साइड पे। ये देखिए यहाँ पे भी इस फंदे को भी हमने सीधा बना लिया, एक हमने इधर बढ़ाया था। अब यहाँ से इस फंदे के इस लूप को यहाँ से उठाएंगे और इसे सीधा बना लेंगे। तो हमारा इधर भी एक फंदा बढ़ गया और दूसरी साइड पे भी एक फंदा बढ़ गया। ये देखिए पहले हमारे पास छः फंदे थे, अब हमारे पास आठ फंदे बन गए। फिर से टर्न करेंगे, ऐसे ही फंदा निकालेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर सारे फंदे सीधे बना लेंगे। अब हमारे पास आठ फंदे बन गए। अब फिर से हमें फंदा बढ़ाना है। पहला फंदा ऐसे ही निकालेंगे, धागा आगे कर लेंगे। ये देखिए इधर चेन बन रही है, ये देखिए चेन बन रही है। फिर इस फंदे को यहाँ से उठाएंगे और सीधा बनाएंगे, सीधा बनाएंगे। बाकी फंदे सीधे सीधे बनाएंगे। एक फंदा हम लास्ट में भी वहाँ बढ़ाएंगे। ये देखिए लास्ट वाला फंदा बना के फिर यहाँ से, यहाँ से उठाना आपने, तो यहाँ से भी एक फंदा बढ़ गया, आठ के दस बन गए। इस लाइन में भी हमने दो फंदे साइडों से उठाए उठाए हैं तो हमारे पास दस फंदे बन गए। पहला फंदा ऐसा निकालेंगे, फिर पूरी रो सीधी सीधी बनाएंगे। सीधी रो में हम फंदा बढ़ा रहे हैं। जब उल्टी रो आ रही है, बनाना तो हमें सीधा ही है, तो वहाँ पे हमने सीधा सीधा बनाना है, फंदा बढ़ाना नहीं है, सीधी रो में फंदा बढ़ाना है।
फिर से फंदा बढ़ाएंगे सीधी रो। यहाँ से पता चल जाता है कि यहाँ से सीधी रो है। ये धागा यहाँ से स्टार्ट किया हमने। पहला फंदा ऐसे निकाल लेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर यहाँ से फंदा उठाएंगे। ये देखिए यहाँ से बाकी सीधे सीधे बनाएंगे, फिर लास्ट वाले फंदे पे बढ़ाएंगे। अब हमारे पास बारह फंदे बन जाएंगे। इस फंदे को बना के फिर यहाँ से उठाना है, यहाँ से उठा के फिर सीधा बनाना है। लास्ट वाला फंदा सीधा ही बन रहा है। ये देखिए चेन आ रही है, ऐसे चेन आती जाएगी। फिर इस फंदे को निकाल के धागा आगे करेंगे। यहाँ पे अब हमारे पास बारह फंदे बन चुके हैं। अब फिर से हमें सीधी साइड से फंदा बढ़ाना है। पहला फंदा निकाल लेंगे, धागा आगे कर लेंगे, फिर यहाँ से यहाँ से उठाएंगे एक फंदा, एक फंदा इधर से बढ़ाएंगे, एक फंदा दूसरी साइड से बढ़ाएंगे, तो हमारे पास चौदह फंदे बन जाएंगे। एक फंदा यहाँ से बढ़ाएंगे तो हमारे पास अब चौदह फंदे बन चुके हैं। तो हम इन चौदह फंदों पे ही सोल बनाएंगे। अब पहले दूसरी साइड चलते हैं, सीधा सीधा बनाते हुए। उल्टी रो में भी हम सीधा ही बना रहे थे, तो हम सीधा सीधा बनाते हुए दूसरी साइड चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे पास यहाँ पे चौदह फंदे बन चुके हैं। अब इन्हीं चौदह फंदों पे हमने सोल बनाना है। तो ये देखिए यहाँ तक हमने फंदे बढ़ाए थे, बाकी फिर हमने ऐसे ही सीधा सीधा बनाते हुए जाना है। चौदह फंदों को दोनों साइड से सीधा सीधा बनाते हुए जाना है। तो हमारे पास हमने फोर्टी फोर रो कंप्लीट करनी है। तो ये लाइनें हमारे पास ट्वेंटी टू बन जाएंगी। तो ट्वेंटी टू लाइनें हमने ऐसे ही सीधा बनाते हुए, दोनों साइड से सीधा सीधा बनाते हुए कंप्लीट करनी है। पहला फंदा आपने हमेशा ऐसे निकालना है, धागा दूसरी तरफ करना है, बाकी फंदे सीधा बनाते हुए जाना है। फिर दूसरी साइड पे भी ऐसे ही आपने करना है कि फंदा उल्टा जैसे बनाते हैं वैसे निकालना है, धागा दूसरी तरफ करके बाकी फंदे आपने सीधा बनाना शुरू कर देने हैं। तो फिर आपकी चेन बड़ी अच्छी चेन बनती जाएगी, साइड में ना बड़ी अच्छी चेन बनती जाएगी।
या फिर आपने फंदे उठाने होंगे, सिलना होगा, कुछ भी करना हो तो चेन बनी हो, ये देखिए फिर इधर से ऐसे फंदा निकाल लेंगे जैसे उल्टा बनाते हैं, धागा आगे कर लेंगे, फिर इसे छोड़ देंगे, बाकी फंदे हम सीधा सीधा बनाते जाएंगे। तो ऐसा करने से हमारे पास ऐसी चेन बनती जाएगी। तो पहले 44 रो बना के कंप्लीट करके हमारे पास ऐसी 22 लाइनें आ जाएं, उतना बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने 22 लाइनें बना ली हमारी। ये देखिए यहाँ साइड पे कितनी अच्छी चेन बनती जा रही है। अब क्या करेंगे, जैसे हमने इधर बढ़ाए थे वैसे ही इधर घटाने हैं, तो सीधी रो में ही हम घटाएंगे। ये देखिए यहाँ पे दो फंदों को लेके दो का एक कर लेंगे, दो का एक कर लेंगे, बाकी फंदे सीधे बनाते जाएंगे। फिर इस साइड पे भी ये देखिए, इस साइड पे भी हमने ऐसे ही करना है, दो का एक करना है और लास्ट वाला फंदा सीधा, ये देखिए। और उल्टी रो में फिर से हमें पहला फंदा ऐसे निकालना है जैसे हम पहले निकाल रहे थे, बाकी फंदे सीधे बनाने हैं। सीधी रो में ही हम घटाएंगे। बढ़ाते समय भी हमने सीधी रो में ही फंदे बढ़ाए थे और उल्टी रो तो हम सीधा सीधा वैसे ही बना रहे थे, तो वैसे ही हमने अब घटाते समय भी वैसे ही करना है। जैसे उधर से छः फंदों से हमने स्टार्ट किया था, यहाँ पे भी छः फंदे बनाएंगे। ये देखिए फिर ऐसे ही निकालेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर इधर ये देखिए इधर आप कैसे भी घटा सकते हैं, दो का एक करना है, दो का एक करके बाकी फंदे सीधे, सीधी रो में हमने घटाना है, उल्टी रो सीधा सीधा ही बनानी है। तो ऐसे ही करते हुए जब तक हमारे पास छः फंदे ना बन जाएं तो हमें ऐसे ही बनाना है, छः फंदे आने तक हमें ऐसे ही बनाना है। सीधी रो में घटाते जाएंगे, उल्टी रो वैसे ही सीधी सीधी बनाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारे इधर छः फंदे बन गए, बाकी हमने साइडों में जैसे इधर बढ़ाए थे वैसे ही घटा दिए। अब क्या करेंगे, अब हमें वायर वाली, ये देखिए वायर वाली सिलाई की ज़रूरत पड़ेगी। हमने अब यहाँ से लेके यहाँ तक ऐसे फंदे उठाते हुए जाना है। तो ये हमारी सीधी साइड है, ये देखिए बॉर्डर से पता चल जाएगा ये हमारी सीधी साइड है। तो इसे हमने ऊपर लाना है। तो कैसे करेंगे, यहाँ से हमने फंदे उठाने शुरू करने हैं, यहाँ से, ये देखिए यहाँ से, यहाँ से उठाएंगे पूरी एक एक चेन। तभी मैं बोल रही थी कि चेन आनी चाहिए, एक एक चेन में एक एक फंदा उठाना है। ये देखिए एक, दो, तीन, एक एक चेन से, चार, पाँच, छ, ऐसे ही करते हुए यहाँ तक फंदे उठा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी लाइनें थर्टी वन लाइनें बनी थी, हमारे बत्तीस फंदे हमने यहाँ से उठाए, थर्टी टू फंदे यहाँ से उठाए, क्योंकि पहला फंदा हमने पहली रो से ही उठा लिया था। अब क्या करेंगे, यहाँ से ये छः फंदे जो हमने छः फंदे स्टार्ट किए थे, वहाँ से छः फंदे ही हम यहाँ से उठाएंगे। छः फंदे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे यहाँ से उठा लिए। अब थर्टी टू फंदे हमने इधर उठाए हैं, तो थर्टी टू ही इधर लास्ट तक हम थर्टी टू फंदे उठाएंगे, लास्ट वाले फंदे तक। ये देखिए, लास्ट वाले फंदे तक थर्टी टू फंदे इधर से उठाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड पे बत्तीस बत्तीस फंदे, छः फंदे यहाँ से उठाए थे, यहाँ से, और छः फंदे इधर। जो हमारे फंदे इधर हैं उन्हें हम तीन तीन फंदे दोनों साइड पे डिवाइड कर देंगे। तीन तीन फंदे, तीन फंदे इस साइड पे ले आएंगे, तीन फंदे दूसरी साइड पे। ये देखिए, तीन फंदे इधर ले लेंगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे, ये देखिए तीन फंदे दूसरी साइड पे ले लेंगे। इन्हें हम सीधा बना लेंगे, जो इस साइड पे आए हैं उन्हें हम सीधा बना लेंगे। थोड़ा टाइट लगेगा, अभी शुरू किया है तो टाइट लगेगा। ये देखिए जो हमारा सेंटर है, सेंटर पे हम मार्कर लगा देंगे। ये देखिए तीन इधर चले गए, तीन इधर चले गए, जो सेंटर पॉइंट है वहाँ पे हम मार्कर लगा देंगे। ये देखिए अब क्या करेंगे, अब हमारे फंदे दोनों साइड पे बराबर बराबर चले गए, सेंटर में हमारे मार्कर लग गया। अब क्या करेंगे, जो हमने फर्स्ट रो, ये देखिए यहाँ से निकाल के पहले पूरा बता देती हूँ आपको, जैसे जैसे हमने फंदे उठाए हैं पूरा बता देती हूँ। ये देखिए ये पूरे फंदे हमने उठाए तो ये ऐसे आएगा। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे, यहीं से टर्न कर जाएंगे। टर्न करके फिर हमने जो पहली रो बनानी है, हमने सीधी साइड आना है। ये उल्टी साइड है, ये देखिए ये उल्टी साइड है हमारी, ये देखिए फंदे वाली लाइन आ रही है, ये उल्टी साइड है। सीधी साइड आने के लिए हम एक सीधा एक उल्टा बनाते चले जाएंगे।
ये देखिए, एक सीधा एक उल्टा ऐसे बनाते चले जाएंगे दूसरी साइड आने के लिए, सीधी साइड आने के लिए। सीधी साइड से फिर हम डिज़ाइन बनाएंगे, इसलिए हम उल्टी साइड पे हैं तो सीधी साइड आने के लिए हम एक सीधा एक उल्टा करते हुए बॉर्डर बनाते हुए दूसरी साइड चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट रो हमने बना, फर्स्ट रो नहीं थी फ्रेंड्स, डिज़ाइन की फर्स्ट रो अभी बनाएंगे। ये हम हम उल्टी साइड पे थे, उल्टी साइड से सीधी साइड पे आने के लिए हमने एक सीधा एक उल्टा फंदा बनाते हुए सीधी साइड पे आए हैं। डिज़ाइन की अभी फर्स्ट रो स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा बनाने में थोड़ी मुश्किल आएगी क्योंकि अभी अभी हमने वायर पे लिए हैं सारे फंदे, तो थोड़ा सा टाइट लगेगा। जैसे जैसे बनता जाएगा ये लूज़ होता जाएगा। अब क्या करेंगे, ये सीधा फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, फिर इस उल्टे फंदे को बिना बुना निकालेंगे, बिना बुना निकालेंगे, फिर आगे वाला सीधा बनाएंगे तो ये ऊपर से बल जाता जाएगा, उल्टे वाले फंदे पे एक बल आता जाएगा। ऐसे उल्टा फंदा निकालेंगे, सीधा फंदा सीधा बनाएंगे तो इस उल्टे वाले फंदे पे एक बल आता जाएगा। तो ऐसे ही करते हुए हमें सारे फंदे बनाने हैं। उल्टा फंदा बिना बुना निकालना है, सीधा फंदा बनाते जाना है। उल्टे फंदे पे हमारा बल बनता जाएगा। ये देखिए उल्टा फंदा निकाला, सीधा फंदा बनाएंगे तो धागा ऊपर से जाएगा तो इस पे बल आता जाएगा। थोड़ा सा टाइट लगेगा आपको, थोड़ी सी परेशानी आएगी। जैसे जैसे ये बनता जाएगा तो लूज़ होता जाएगा, जैसे जैसे बढ़ते जाएंगे आगे आगे ये फंदे लूज़ होते जाएंगे। स्टार्टिंग में थोड़ा लगेगा मुश्किल, कोई बात नहीं। उल्टा फंदा ऐसे ही निकालना है, फिर सीधा फंदा हमें सीधा बनाना है। ऐसे ही बनाते हुए हम पहले पूरी यहाँ से पूरा बनाते हुए यहाँ तक आ जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की फर्स्ट रो बना के हमने कंप्लीट कर ली। अब सेकंड रो बनाएंगे। सेकंड रो में फिर यहीं से टर्न कर जाना हमें, और सेकंड रो में पहला फंदा निकालेंगे। इस फंदे को ये देखिए बाल वाला फंदा, इसे बिना बुना ही निकालना है, बिना बुना ही निकालना है। और इस फंदे जो उल्टा फंदा नज़र आ रहा है इसे हमने अब सीधा बनाना है। तो ये बल फिर से ऊपर आएगा। पहले एक बल था, अब दो फंदे पे बल आ गए। फिर से पीछे लाएंगे धागा, इस बल वाले फंदे को निकालेंगे, ये देखिए। और नेक्स्ट फंदा जो उल्टा दिख रहा है इसे हमने अब सीधा बनाना है, तो ये ऊपर से ऐसे फिर से बल आएगा। तो अब हमारे पास दो बल बन गए और एक तो हमारे पास फंदा है ही।
पूरा ऐसे ही करते जाना है, बल वाला ये उल्टा फंदा ऐसे निकालना है, बल वाला फंदा, और अगले फंदे को हमने सीधा बनाना है। बल वाला फंदा निकालेंगे और सीधे को सीधा बनाएंगे। ये देखिए धागा अपनी तरफ कर लेना है, इस बल वाले फंदे को निकालना है बिना बुना, फिर अगले फंदे को सीधा बनाना है। ऐसे ही करते हुए हमें ये वाला राउंड सेकंड रो बन रही है उसे कंप्लीट करना है। तो ऐसे ही करते हुए हमें पूरा राउंड बना के यहाँ तक कंप्लीट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन की सेकंड रो हमारी कंप्लीट हुई। डिज़ाइन की थर्ड रो, थर्ड रो में थोड़ी सी मुश्किल आ रही है, कोई बात नहीं, बिल्कुल आराम से मैनेज कर लीजिएगा। थर्ड रो में पहला फंदा स्किप करेंगे। अब यहाँ पे ये देखिए, इस फंदे को हमने सीधा बनाना है, जो उल्टा दिख रहा है इसे सीधा बनाना है। जो हमने तीन बल, ये देखिए दो बल लिए थे, एक फंदा था हमारे पास, इन्हें हमें उल्टा बनाना है डिज़ाइन की थर्ड रो में। इस फंदे को जो उल्टा नज़र आ रहा है, ये देखिए उल्टा नज़र आ रहा है, इसे हमने सीधा बनाना है और इन तीनों को एक साथ लेके उल्टा बनाना है। इसे सीधा बनाना है, इन तीनों को एक साथ लेके उल्टा बनाना है। पूरी रो में ऐसा ही करना है हमें, एक सीधा, इन तीनों को एक साथ लेके उल्टा बनाते जाएंगे डिज़ाइन की थर्ड रो में। तीन बाल वाले, ये देखिए जो तीन नज़र आ रहे हैं, इन्हें हमने उल्टा बनाना है। तो जो उल्टा फंदा सामने नज़र आ रहा है, ये देखिए उल्टा फंदा, इसे हमने सीधा बनाना है थर्ड रो में। तो ऐसे ही बनाते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करना है। देखिए फ्रेंड्स, थर्ड रो हमारी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब डिज़ाइन की फोर्थ रो, फोर्थ रो में क्या करेंगे, जो फंदा हमें सीधा नज़र आएगा उसे हमने सीधा बनाना है, जो फंदा हमें उल्टा नज़र आ, ये सीधा नज़र आ रहा है, इसे हम सीधा बनाएंगे। जो उल्टा नज़र आएगा, ये उल्टा नज़र आ रहा है, इसे हम उल्टा बनाएंगे। फोर्थ रो में ऐसा करेंगे। ये फोर रो का डिज़ाइन है फ्रेंड्स। मैंने अपनी इस socks में चार बार डिज़ाइन बनाया है। अगर आपकी ऊन बारीक है तो आपने क्या करना है कि सोल को नीचे रखना है, ऊपर पाँव रखना है। पाँव रख के आपने फिर ऐसे इधर से भी डिज़ाइन बनेगा। अभी तो एक रो, एक डिज़ाइन बना है, मैंने चार रो, चार डिज़ाइन बनाए हैं। आपने फिर ऐसे ऊपर करके उनको दोनों को मैच करके देख लेना है, ऐसे साथ लगा के देख लेना है। ये देखिए जैसे मैंने ये बनाए हैं चार बार डिज़ाइन, चार बार बनाए हैं। अभी तो एक बार बना रही हूँ यहाँ पे, ये चार बार बनाए हैं। तो फिर आपने सोल के ऊपर ऐसे पाँव रखना है, फिर ऐसे ही इनको जोड़ के देख लेना है।
आपका पाँव इसमें पूरा फिट आ रहा है। जितनी बार आप टाइट लगेगा तो उतनी बार ज़्यादा डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने चार बार बनाया है क्योंकि मेरी ऊन थोड़ी सी मोटी है। अगर आप बारीक ऊन से बनाएंगे तो शायद आपका छः बार बन जाए डिज़ाइन, तो आप उसी हिसाब से देख लीजिएगा। और इन्हीं फोर रो को बार बार रिपीट करना है, जो मैंने अभी आपको बताई। दो रो में तो बल चलेंगे, बल दे के बनाना है। तीसरी रो में फिर बल वाले फंदों को उल्टा बनाना है और दूसरे फंदे को सीधा बनाना है। और फोर्थ रो में जो सीधा नज़र आ रहा है उसे सीधा बनाना है, जो उल्टा नज़र आ रहा है उसे उल्टा बनाना है। ऐसे फोर रो को बार बार बनाएंगे तो हमारा ये डिज़ाइन ऐसे बनता जाएगा, ऐसे बनता जाएगा ये डिज़ाइन। ये देखिए उठे हुए, ये देखिए ऐसे उठे हुए साफ नज़र आ रहे हैं। तो आप भी ऐसे अपने socks के हिसाब से अपना पाँव रख के नाप करके ऐसे जोड़ के देख लीजिएगा जितनी बार बने आपका डिज़ाइन। शायद छः बारीक ऊन से बनाएंगे, छः बार भी बन सकता है, सात बार भी बन सकता है, ये आपके पाँव का हिसाब है। तो मैंने चार बार बनाया है, तो इसे चार बार बना के कंप्लीट कर लेते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स, हमारा फोर रो का एक डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अब फिर से हमें फर्स्ट रो से स्टार्ट करना है। तो कैसे करेंगे, वैसे ही फर्स्ट रो जैसे हमने बनाई थी, सीधा फंदा तो हम सीधा ही बनाएंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे, उल्टा फंदा बिना बुना लेके अगला सीधा बनाएंगे तो ऊपर बल आता जाएगा। जैसे हमने पहले बनाई है फर्स्ट रो, उल्टा फंदा निकालेंगे, सीधा फंदा बनाएंगे, उल्टे के ऊपर बल आता जाएगा। पूरी रो ऐसे ही बनानी है। मैं थोड़ा सा आपको और बना के बता रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से आ जाए डिज़ाइन। ऐसे ही करते हुए पूरा राउंड कंप्लीट करना है। फर्स्ट रो पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब सेकंड रो, सेकंड रो में ये देखिए जो बल वाले फंदे थे उन्हें हमें ऐसे ही निकालना है बिना बुना। फिर अगला फंदा जो उल्टा नज़र आ रहा है इसे हमने सीधा बनाना है। फ्रेंड्स, मैं दूसरी बार ये डिज़ाइन बता रही हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से पता चल सके। एक बार मैंने मैं बता दिया, ये दूसरी बार चल रहा है ताकि आपको बिल्कुल भी परेशानी ना आए बनाते समय। तो फ्रेंड्स, आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ये देखिए उल्टा हम ऐसे ही बिना बुना निकाल रहे हैं, ऊपर से बल दे रहे हैं और अगले फंदे को सीधा बना रहे हैं। पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। थर्ड रो हमने कंप्लीट कर ली डिज़ाइन की फोर्थ रो। ये देखिए अब ये वाला जो उल्टा फंदा नज़र आ रहा है इसे हमने सीधा बना लेना है और जो तीन बल वाले, ये देखिए ये दो बल हैं और एक फंदा है, तो इन्हें हमें उल्टा बनाना है। डिज़ाइन की थर्ड रो।
फ्रेंड्स, पहले भी मैंने आपको बना के बता दिया है, ये मैं दूसरी बार रिपीट कर रही हूँ आपको डिज़ाइन। आप आसानी से बनाएं इस डिज़ाइन को, बहुत सुंदर लगेगा, ज़रूर बना के ट्राई करना। जो तीन वाले बल हैं उसे हमने उल्टा बनाते जाना है और जो उल्टा नज़र आ रहा है उसे हमने सीधा बनाते जाना है थर्ड रो में। तो पूरा राउंड ऐसे ही कंप्लीट करना है। थर्ड रो हमारी कंप्लीट हो चुकी है। फोर्थ रो में फ्रेंड्स जो फंदा हमें जैसे नज़र आएगा, जो सीधा नज़र आएगा उसे हम सीधा बना लेंगे। जो ये देखिए ये सीधा नज़र आ रहा है इसे हम सीधा बना लेंगे, ये उल्टा नज़र आ रहा है इसे हम उल्टा बनाएंगे। फोर्थ रो में ऐसे करना है। तो फ्रेंड्स मैंने दो बार आपको डिज़ाइन बना के बता दिया ताकि आपको बनाते समय कोई भी परेशानी ना आए, आप बिल्कुल आसानी से इस डिज़ाइन को बना लें। तो अब हमने दो बार बना लिया, दो बार और इस डिज़ाइन को बनाएंगे, दो बार और बना के फिर पूरे फंदे हम घटा देंगे। तो पहले पूरा बना के कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने पूरा बना के कंप्लीट कर लिया। ये देखिए चार बार मैंने डिज़ाइन डाला है, आपने अपने हिसाब से डालना है। जब आप बनाएंगे अपने पाँव को इस सोल पे रख के देखेंगे, इस सोल पे रख के देखेंगे, फिर ऐसे अटैच करके देखेंगे ऊपर से। अगर आपका यहाँ से दोनों मिल रहे हैं, पाँव के ऊपर दोनों मिल रहे हैं, तो समझ लो कि आपका ये पूरा हो चुका है। तो फिर ये देखिए मैंने यहाँ पे फंदे घटा दिए और लास्ट वाले फंदे के बीच में से यहाँ से हमने निकालना है, यहाँ से इसे पक्का कर देना अच्छी तरह से। ये देखिए ये सेंटर मार्कर है, इसे भी हम निकाल देंगे। अब अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो ये फर्स्ट वाली चेन है यहाँ से, ये देखिए फर्स्ट वाली चेन है यहाँ से निकाल लेंगे, ये देखिए यहाँ से। अब क्या करेंगे, एक बार और यहाँ से निकाल लेते हैं ताकि पक्का हो जाए। ये देखिए ऐसे। अब ढीला ढीला, ये देखिए बिल्कुल ढीला छोड़ना है इसे, यहाँ से निकालना है, ऐसे निकालते जाएंगे बिल्कुल ढीले ढीले, बिल्कुल ढीले ढीले निकालेंगे। फिर इस वाली साइड से ये देखिए ढीले निकाल रही हूँ मैं, आपने भी ऐसे ही निकालने हैं।
यहाँ से निकाला, फिर यहाँ से निकालते हुए सेंटर में यहाँ पे हमने मार्कर लगाया था, वहाँ से निकालना है। ये देखिए यहाँ से मार्कर लगाया था, वहाँ से निकालना है। अब क्या करेंगे, इसे ज़ोर से खींचेंगे, ऐसे टाइट से खींचना है, अच्छे से खींचना है इसे। ये देखिए अच्छे से खींचना है। ये देखिए इकट्ठा हो गया। ये देखिए कहीं से भी हमें होल नज़र नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। अच्छी तरह से खींच लेना है इसे। फिर यहीं से हमने नीचे की तरफ जाना है, सेंटर में, सेंटर में नीचे की तरफ जाना है। अच्छा खींचना है आपने, ताकि यहाँ पे हमारा थोड़ा, ये देखिए ऐसे आएगा बैक साइड से, ऐसे आएगा फ्रंट साइड से। अब यहाँ पे हमने ये देखिए यहाँ से ऊपर आना थोड़ा, फर्स्ट वाली लाइन पे, यहाँ पे आराम से निकालना है आपने। ये देखिए ऐसे नज़र आएगा। फिर आपने ऐसे पकड़ना है, ये देखिए ऐसे पकड़ना है आपने। अब यहाँ पे हमने इतना रखना है, ये देखिए इतना रखना है कि हमारा पाँव आसानी से अंदर चला जाए। बाकी हमने यहाँ पे सिलाई कर देनी है। तो यहाँ से पकड़ेंगे, आपने कैसे सिलना है इसे, ये देखिए एक एक चेन को, ये देखिए चेन वाले इस पार्ट को पकड़ना आपने, फिर इधर से चेन के एक एक पार्ट को पकड़ते जाएंगे और सिलते जाएंगे। यहाँ से निकाल के यहाँ से निकालना है, सिलाई करते जाना है इसकी। ये देखिए पूरा पूरा चेन पकड़ते जाना और सिलते जाना। ये देखिए ऐसे आएगा, एक एक चेन को लेते जाएंगे, सिलते जाएंगे।
सिलते हुए यहाँ तक पहले सिल लेते हैं। इसका आधा सिल लेंगे, आधे में से हमारे पाँव के लिए छोड़ देंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी इतनी सिलाई कर ली है, इतना हमने छोड़ दिया पाँव निकालने के लिए। अब क्या करेंगे, यहाँ पे हमने एक दो बार और एक ही जगह से निकालना है ताकि अच्छी तरह से पक्का हो जाए और खुले ना, लूज़ भी ना हो। एक ही जगह से एक दो बार निकाल के फिर पीछे की तरफ से इसे अच्छी तरह से पक्का कर देना है। बैक साइड पे अच्छी तरह से पक्का कर देंगे। अच्छी तरह से पक्का करके फिर कट कर देंगे इसे। ये देखिए, अब क्या करेंगे, यहाँ से हम इसकी आउटलाइन करेंगे क्रोशिया से, ये वाली, ये वाली। यहाँ से सेंटर से हम स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, सेंटर से हम स्टार्ट करेंगे इसे बनाना। इस धागे को दूसरी तरफ ले जाएंगे, एक चेन बनाएंगे। ये देखिए, एक चेन बनाएंगे। फिर यहाँ पे हमें हर चेन के ऊपर एक एक सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए, इस धागे को साथ लेके चलना है फ्रेंड्स, इस धागे को साथ लेके चलना है। एक एक सिंगल क्रोशिया बनाते हुए हर चेन में एक एक बार, ये देखिए, एक एक चेन में एक एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही बनाते हुए पूरा राउंड यहाँ तक बना लेते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स, पूरे राउंड में हमने कर लिया। यहाँ से हमने सेंटर में निकाला था, वहाँ पे हमने ये देखिए स्लिप स्टिच कर देंगे। फिर से एक चेन बनाएंगे। अब क्या करेंगे, पहले हम आगे की तरफ सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जा रहे थे। ये देखिए, पूरे राउंड में आगे की तरफ से सिंगल क्रोशिया बनाया। अब क्या करना है, अब हमने पीछे की तरफ, ये देखिए पीछे वाली चेन को ऐसे लेना है और सिंगल क्रोशिया बनाना है पीछे की तरफ से सिंगल। ये देखिए आगे वाली चेन दिख रही है, यहाँ से डालेंगे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। पीछे की तरफ बना रहे हैं आप सिंगल क्रोशिया, पहले आगे की तरफ जा रहे थे, अब पीछे की तरफ आ रहे हैं।
ये देखिए हमारा ऐसे आता जाएगा। तो ऐसे ही करते हुए पीछे की तरफ से सिंगल क्रोशिया बनाते हुए यहाँ तक पहले कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, पूरा राउंड हमने कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ से हमने निकाला था, वहीं से हम ऐसे निकाल के एक चेन बना लेंगे ऐसे। अब क्या करेंगे, यहीं से हमने कट कर देना है, यहीं से कट कर देना है अच्छी तरह से पक्का करके पीछे की तरफ इसे अच्छी तरह से फिक्स कर देंगे ताकि ये धागा आगे नज़र ना आए। पीछे ले जाएंगे इस धागे को। ये देखिए आगे हमें बिल्कुल साफ नज़र आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है आपको अच्छे से अच्छे तरीके से बताने की। एक एक चीज़ को मैंने दो दो तीन तीन बार बताया है, साइज़ का भी बताया है कि यहाँ पे अगर आपको आ, मैंने चार बार बनाया, अगर आपका बड़ा साइज़ है पाँव का तो आप ज़्यादा बार इस डिज़ाइन को बना लें। सोल में भी ऐसा ही करेंगे। मैंने बाईस लाइनें बनाई हैं, अगर आपका पाँव थोड़ा लंबाई में ज़्यादा है तो आप इसको लाइनों को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for your time. आगे मिलेंगे हम नई वीडियो के साथ।